दोस्तों welcome to my channel job update 1997। दोस्तों my name is Vishwajit. आज जो जॉब वैकेंसी लेके दोस्तों डिस्कस करने वाले हैं वो दोस्तों pharma company job vacancy 2024। दोस्तों अगर आप लोग आईटीआई पास हो, डिप्लोमा पास हो and degree pass out candidate हो तो 100% दोस्तों इस पोस्ट के लिए आप लोग एलिजिबल हो एंड अप्लाई कर सकते हो। कोई भी एग्जाम नहीं है दोस्तों, डायरेक्ट ज्वाइनिंग होने वाला है, ठीक है। सो, कैसे अप्लाई करना है, vacancy details, post details, selection process, job location, कौन सा कंपनी के थ्रू ये वैकेंसी निकला है एंड दोस्तों ऑल एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया लेके आज का वीडियो होने वाला है, ठीक है। एंड दोस्तों कैसे अप्लाई करना है इस प्रोसेस को भी दोस्तों विस्तार से डिस्कस करने वाले हैं आज का वीडियो में, ठीक है। सो ये वीडियो आप लोगों के लिए बहुत हेल्पफुल होने वाला है दोस्तों। रिक्वेस्ट यही करूँगा वीडियो को थोड़ा सा भी स्किप मत कीजिए, वीडियो को फुल वॉच कीजिए, क्योंकि दोस्तों मैं नहीं चाहता हूँ आप लोग गलत इन्फॉर्मेशन लेके जाओ। मैं चाहता हूँ दोस्तों आप लोग सही इन्फॉर्मेशन लेके जाओ एंड सही तरीके से अप्लाई करो, ठीक है ना। सो चलो टाइम वेस्ट नहीं करेंगे, सीधा मेन टॉपिक लेकर डिस्कस करेंगे। उससे पहले दोस्तों वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा दोस्त लोगों के साथ शेयर कर देना, क्योंकि सबको हेल्प होना चाहिए, सबको नौकरी दोस्तों मिलना चाहिए, ठीक है। ये मेरा चैनल का मेन मोटिव। और दोस्तों ऐसे ही per day new genuine job video देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेना दोस्तों, क्योंकि आप लोगों का एक सब्सक्राइब दोस्तों मेरे को वीडियो बनाने का और भी मोटिवेशन इंक्रीज करता है। वीडियो दोस्तों थोड़ा सा भी हेल्पफुल लगे तो एंडिंग में एक लाइक दोस्तों ज़रूर कर देना, ठीक है। सो चलो let's start. तो दोस्तों इसका जो ऑफिशियल नोटिफिकेशन रिलीज़ हुआ है दोस्तों इस कंपनी के थ्रू जो वैकेंसी रिलीज़ हुआ है उसका जो ऑफिशियल नोटिफिकेशन रिलीज़ हुआ है दोस्तों मेरा मोबाइल का डिस्प्ले में आप लोगों को दिखाई दे रहा है, ठीक है। विस्तार से दोस्तों डिस्कस करेंगे। उससे पहले दोस्तों इस ऑफिशियल नोटिफिकेशन को अगर आप लोग देखना चाहते हो तो इस वीडियो का डिस्क्रिप्शन में मेरा ऑफिशियल टेलीग्राम चैनल का लिंक आप लोगों को मिल जाएगा दोस्तों, फटाफट ज्वाइन हो जाना, क्योंकि दोस्तों इस ऑफिशियल नोटिफिकेशन को मैं अपना ऑफिशियल टेलीग्राम चैनल में फॉरवर्ड कर दूंगा, ठीक है। सो चलो let's start, ठीक है। सो दोस्तों Tatva Chintan pharma chemical limited company के थ्रू दोस्तों ये वैकेंसी हमारा निकला है, ठीक है। दोस्तों फर्स्ट ऑफ ऑल आप लोगों को walk in interview थ्रू दोस्तों सिलेक्शन किया जाएगा, ठीक है। अगर दोस्तों आप लोग interview लोकेशन में पहुंच नहीं सकते, ठीक है ना, अगर दोस्तों आप लोग interview अटेंड नहीं कर पाया तो दोस्तों सेकेंड ऑप्शन है अप्लाई करने का। वो कैसे अप्लाई करने का है दोस्तों वीडियो का एंड में हम ज़रूर बताएंगे, ठीक है। फर्स्ट ऑफ ऑल दोस्तों 17 नवंबर टू 24 नवंबर तक Sunday Bharuch and Vadodara time 9 AM to 5 PM, Bharuch RE centre central Harimangla old N H eight A B C Chokdi Vadodara Tatva Chintan Pharma Chem Limited plot number three five three G I D C Makarpura, ठीक है। इस एड्रेस पे दोस्तों 17 नवंबर टू 24 नवंबर तक दोस्तों, सॉरी 17 नवंबर दोस्तों walk in interview होगा, ठीक है। फास्ट ऑफ ऑल दोस्तों आप लोग 17 नवंबर जाके इस एड्रेस पे दोस्तों इस वैकेंसी रिगार्डिंग आप लोग जाके interview दे सकते हो। क्लियर। सेकेंड जो ऑप्शन है, अगर दोस्तों आप लोग interview में दोस्तों कैसे भी करके अटेंड नहीं कर पाया, फिर भी दोस्तों आप लोग इस पोस्ट के लिए एलिजिबल हो एंड अप्लाई कर सकते हो, ठीक है। कैसे अप्लाई करना है वीडियो का एंड में दोस्तों हम ज़रूर बताएंगे, ठीक है, ध्यान से देखना, ठीक है। अब दोस्तों ये जो interview एड्रेस है ना, इस interview एड्रेस को दोस्तों मैं अपना वीडियो का डिस्क्रिप्शन में मेंशन कर दूंगा आप लोगों के लिए, कुछ टेंशन मत करना, ठीक है। सो चलो विस्तार से डिस्कस करते हैं, ठीक है। दोस्तों company name Tatva Chintan Pharma Chem Limited, ठीक है। अब दोस्तों department, position, qualification and experience, ठीक है, मतलब कौन सा डिपार्टमेंट के लिए वैकेंसी निकला है, डेजिग्नेशन क्या होने वाला है, क्वालिफिकेशन क्या होने वाला है एंड उस रिगार्डिंग क्या एक्सपीरियंस चाहिए। क्लियर दोस्तों। फास्ट आते हैं हमारा प्रोडक्शन, पायलट प्लांट, डिस्टिलेशन, ये थ्री डिपार्टमेंट के लिए जो डेजिग्नेशन चाहिए, executive production, officer production and plant operator production हो गया। अब इसके लिए दोस्तों क्वालिफिकेशन क्या चाहिए, अगर आप लोग MSc and B chemical engineering से पास आउट हो तब दोस्तों इस पोस्ट के लिए आप लोग एलिजिबल हो एंड अप्लाई कर सकते हो। अगर दोस्तों आप लोग बीएससी अदरवाइज एमएससी केमिस्ट्री से दोस्तों पास आउट हो तब दोस्तों इस पोस्ट के लिए आप लोग एलिजिबल हो एंड अप्लाई कर सकते हो Officer एंड प्रोडक्शन के लिए। एंड दोस्तों प्लांट ऑपरेटर प्रोडक्शन के लिए अगर दोस्तों आप लोग ITI, AOCP, diploma chemical engineering and BSc chemistry से दोस्तों पास आउट हो तभी इस पोस्ट के लिए आप लोग एलिजिबल हो एंड अप्लाई कर सकते हो। प्रोडक्शन डेजिग्नेशन के लिए दोस्तों सेवन टू नाइन ईयर्स का वर्क एक्सपीरियंस चाहिए। Officer प्रोडक्शन के लिए टू टू टेन ईयर्स का वर्क एक्सपीरियंस होना चाहिए। प्लांट ऑपरेटर प्रोडक्शन के लिए थ्री टू सेवन ईयर्स का वर्क एक्सपीरियंस दोस्तों आप लोगों के पास होना मैंडेटरी है। क्लियर। नेक्स्ट आते हैं दोस्तों डिपार्टमेंट क्यू ए, ठीक है, डेजिग्नेशन होने वाला है executive assistant manager packaging. Qualification होना चाहिए BSc otherwise MSc chemistry with PG. Clear. Diploma candidate भी दोस्तों इस पोस्ट के लिए एलिजिबल है एंड अप्लाई कर सकता है। BSc MSc in packaging technology from Indian Institute of Packaging, ठीक है। क्वालिफिकेशन एक्सपीरियंस चाहिए दोस्तों थ्री टू सेवन ईयर्स का, ठीक है।
नेक्स्ट जो आते हैं क्यू ए डिपार्टमेंट, डेजिग्नेशन होने वाला है दोस्तों Officer एग्जीक्यूटिव की क्यू ए, क्लियर। एंड दोस्तों जो क्वालिफिकेशन होना चाहिए वो हमारा दोस्तों BSc MSc chemistry and work experience चाहिए थ्री टू नाइन ईयर्स का, ठीक है। नेक्स्ट जो दोस्तों डिपार्टमेंट होने वाला है क्यू सी, डेजिग्नेशन होने वाला है Officer एंड एग्जीक्यूटिव की C, qualification same BSc otherwise MSc chemistry में, वर्क एक्सपीरियंस चाहिए three to nine years. Next जो वैकेंसी होने वाला है स्टोर में, डेजिग्नेशन क्या होने वाला है officer executive store and store operator tank farm operator, ठीक है। Officer एग्जीक्यूटिव स्टोर के लिए क्वालिफिकेशन चाहिए BCom plus material management, experience three to nine years and store operator tank farm operator के लिए ITI COPA five to seven years का वर्क एक्सपीरियंस चाहिए। नेक्स्ट जो दोस्तों डिपार्टमेंट आते हैं मेंटेनेंस, डेजिग्नेशन, डेजिग्नेशन क्या होने वाला है officer executive and technician. Qualification क्या होना चाहिए दोस्तों, क्वालिफिकेशन होना चाहिए Officer एग्जीक्यूटिव के लिए दोस्तों diploma otherwise B in mechanical engineering three to five years का साथ में वर्क एक्सपीरियंस चाहिए। नेक्स्ट आते हैं Technician. Technician पोस्ट के लिए दोस्तों अगर आप लोग आईटीआई फिटर ट्रेड से पास आउट हो तब दोस्तों इस पोस्ट के लिए एलिजिबल हो एंड अप्लाई कर सकते हो। Work experience five to seven years. Next जो पोस्ट होने वाला है दोस्तों department electrical, designation electrician, qualification दोस्तों अगर आप लोग ITI electrician and wireman trade से पास आउट हो तब दोस्तों इस पोस्ट के लिए आप लोग एलिजिबल हो एंड अप्लाई कर सकते हो। फाइव टू सेवन ईयर्स का वर्क एक्सपीरियंस भी दोस्तों साथ में चाहिए, ठीक है। नेक्स्ट जो आते हैं दोस्तों utility, utility operator and SPD operator, qualification दोस्तों ITI RFM and MMCP, experience five to seven years. Next जो दोस्तों instrument department, designation executive and instrument technician, executive post के लिए B instrumental engineering six to nine years का वर्क एक्सपीरियंस चाहिए। इंस्ट्रूमेंट Technician के लिए ITI IMCP five to seven years का वर्क एक्सपीरियंस चाहिए। नेक्स्ट आते E H S department, designation officer and executive, qualification diploma chemical engineering, BSc MSc chemistry with PDIS and ADIS, work experience three to five years, ठीक है। परचेज डिपार्टमेंट के लिए डेजिग्नेशन है Officer, क्वालिफिकेशन चाहिए any graduation plus material management, उसके साथ दोस्तों थ्री टू फाइव ईयर्स का वर्क एक्सपीरियंस चाहिए। नेक्स्ट जो दोस्तों पोस्ट होने वाला है E X I M, designation होने वाला है Officer, क्वालिफिकेशन चाहिए BBA, BCom, MCom, diploma, E X I M. Work experience चाहिए दोस्तों थ्री टू फाइव ईयर्स का, ठीक है। ये जो दोस्तों पोस्ट हमने अभी बताया, ये दोस्तों पोस्ट होने वाला है लोकेशन दहेज लोकेशन में, क्लियर। ये जो प्रोडक्शन से स्टार्ट किया एंड देन दोस्तों लास्ट में ई एक्स आई एम इस डिपार्टमेंट में दोस्तों एंड किया। इतना तक हमारा लोकेशन होगा दहेज लोकेशन के लिए, इतना तक दोस्तों वैकेंसी है, ठीक है। अब आते हैं दोस्तों Vadodara लोकेशन में, ठीक है। Vadodara लोकेशन दोस्तों डिपार्टमेंट होने वाला है आर एंड डी, डेजिग्नेशन होने वाला है ऑपरेटर, ऑफिसर, एग्जीक्यूटिव। क्वालिफिकेशन होने वाला है I T I, L S C P, B S C, M S C, organic chemistry M S C में, ठीक है। वर्क एक्सपीरियंस चाहिए three to five years. Next जो डिपार्टमेंट होने वाला है ए डी एल, डेजिग्नेशन होने वाला है operator, officers and executive. Qualification चाहिए I T I, L S C P, B S C, M S C, organic analytic and chemistry. Work, work experience चाहिए फाइव टू एट ईयर्स का। नेक्स्ट जो दोस्तों पोस्ट होने वाला है R and D zeolite, designation होने वाला है Officer, क्वालिफिकेशन चाहिए M S C material and physical chemistry three to five years का, ठीक है। R and D zeolite next department, qualification होना चाहिए, सॉरी दोस्तों मतलब डेजिग्नेशन होगा assistant and D Y manager, qualification चाहिए PhD material otherwise physical chemistry. Work experience चाहिए दोस्तों फाइव टू टेन ईयर्स का। नेक्स्ट जो दोस्तों पोस्ट होने वाला है फिनेंस एंड अकाउंट्स, डेजिग्नेशन होने वाला है अकाउंट्स ऑफिसर, क्वालिफिकेशन चाहिए बीकॉम अदरवाइज एमकॉम, ठीक है। थ्री टू फाइव ईयर्स का वर्क एक्सपीरियंस चाहिए। नेक्स्ट जो दोस्तों पो-, पोस्ट होने वाला है E X I M, designation होने वाला है E X I M officer, qualification चाहिए B B A, B com, M com with diploma in E X I M, work experience three to five years, ठीक है। सो दोस्तों फर्स्ट ऑफ ऑल आप लोगों को समझ में आया कौन सा डिपार्टमेंट के लिए क्या डेजिग्नेशन चाहिए, कौन सा डिपार्टमेंट के लिए क्या डेजिग्नेशन चाहिए, क्या क्वालिफिकेशन चाहिए एंड उसके साथ साथ क्या वर्क एक्सपीरियंस चाहिए, ठीक है। इतना तक दोस्तों आप लोगों को समझ में आया, ठीक है। अब दोस्तों जो जो एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया में बताया, डिपार्टमेंट, डेजिग्नेशन, क्वालिफिकेशन, एक्सपीरियंस, इसके हिसाब से दोस्तों अगर आप लोग इस पोस्ट के लिए इंटरेस्टेड हो एंड एलिजिबल हो, ठीक है ना, तो फर्स्ट आप लोगों को 17 November 24 Sunday, इस एड्रेस पे दोस्तों walk in interview होने वाला है, आप लोग पार्टिसिपेट जरूर करना, ठीक है। फर्स्ट ऑप्शन ये हो गया। एंड दोस्तों सेकंड ऑप्शन, ठीक है, क्या लिखा है इसको आप लोगों को ध्यान से देखना होगा। Those who cannot attend the interview please send your resume on careers at the rate of tatvachintan.com। So मैं बताया सेकंड ऑप्शन कैसे अप्लाई करना है। अगर आप लोग interview लोकेशन में पहुंच नहीं सकते हो तो इस मेल आईडी के थ्रू दोस्तों आप लोग अप्लाई कर सकते हो। अप्लाई कैसे करोगे, आप लोगों का अपडेट रिज्यूम इस मेल आईडी पे फॉरवर्ड करना है। क्लियर दोस्तों, इस मेल आईडी को मैं अपना वीडियो का डिस्क्रिप्शन में मेंशन कर दूंगा, आप लोग बस कॉपी कर लेना, ठीक है। इतना तक आ गया। अब दोस्तों इस पॉइंट को समझते हैं। Preference candidate with 2 years stability in last one organization is must. Candidate who had appeared in last 6 months need not apply. Application process: interest candidate are required to register first by QR code scan and then personally appear for interview with CV, passport size photo and Aadhaar card। ठीक है दोस्तों, इस QR कोड के थ्रू भी दोस्तों आप लोग स्कैन करके रजिस्ट्रेशन कर सकते हो। क्लियर। अब दोस्तों जो जो लोग आप लोग interview देने के लिए जाओगे, साथ में CV, passport size photo and aadhar card ज़रूर लेके जाना। क्लियर। आई होप दोस्तों आप लोगों को फुल समझ में आया। फिर भी कुछ डाउट है दोस्तों, वीडियो का कमेंट बॉक्स में कमेंट करना, हम रिप्लाई ज़रूर करेंगे, ठीक है। चलो आज का वीडियो यही तक था, आते हैं नेक्स्ट वीडियो लेके दोस्तों। जय हिंद।